सब्सक्राइब कीजिए Technilogy Hindi चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, पुराना कहावत है कि घुमा के नाक दिखाना, यानी नाक अगर हमारा सामने है तो नाक ऐसे मत दिखाओ, ऐसे करके घुमा के या ऐसे घुमा के दिखाओ। यही काम कर रहा है ओप्पो। ओप्पो का हाल ही में दो फ़ोन लॉन्च हुआ है, एक Oppo f eleven Pro और एक Oppo F eleven. F eleven F eleven Pro दोनों का एकदम स्पेसिफिकेशन एकदम से सेम टू सेम है, सिर्फ एक ही अंतर है, वो है पॉप आउट कैमरा। आदर्श ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। अभी हाल में और एक फ़ोन ओप्पो लॉन्च करने वाला है इंडिया में, वो है Oppo A nine x. ये ए नाइन एक्स जो फ़ोन आएगा उसका स्पेसिफिकेशन एकदम same to same Oppo F eleven की तरह। तो आज हम जानेंगे ये जो ओप्पो का ए नाइन एक्स आने वाला है, एक्चुअली इसका स्पेसिफिकेशन क्या है, इसका एम आर पी क्या होगा, ये फ़ोन आपके लिए वैल्यू फॉर मनी होगा या नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रसेनजीत, आप देख रहे हो Technilogy Hindi. तो चलिए जान लेते हैं Oppo A nine X phone के बारे में। एक्चुअली मेरा राय इस फ़ोन को लेकर क्या है और आप क्या सोचते हो। दोस्तों, पहले आते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले को लेकर। इस फ़ोन में जो डिस्प्ले मिलेगा वो है सिक्स पॉइंट फाइव इंच के F H D plus display water drop notch के साथ। यही डिस्प्ले हमको देखने को मिला था Oppo f eleven में, यानी कि डिस्प्ले की तरफ आप देखोगे Oppo f eleven और Oppo A Oppo A nine X दोनों का डिस्प्ले सेम टू सेम। उसके बाद आते हैं इस फोन के प्रोसेसर को लेकर। इस फोन के प्रोसेसर भी एकदम सेम टू सेम है, हीलियो पी सेवेंटी, मीडियाटेक के हीलियो पी सेवेंटी। यही processor Oppo F eleven Pro में भी है, Oppo f eleven में भी है और Oppo A nine X में भी है। मतलब जो हीलियो पी सेवेंटी जो प्रोसेसर है वो कुछ अभी आठ हज़ार नौ हज़ार रुपया के फ़ोन में आ रहा है, वही प्रोसेसर वो दे रहा है। जबकि Xiaomi खुद उसका जो प्रोसेसर पहले देता था उसका चेंज करके सेवन टेन सेवन थर्टी ऐसा प्रोसेसर दे रहे हैं। Realme भी उसको सेवन जो मीडियाटेक का हीलियो पी सेवेंटी वो प्रोसेसर छोड़ के वो भी नया कुछ सोच रहा है, यानी कि उसका जो प्रोसेसर आएगा वो भी कुछ सेवन टेन सेवन थर्टीन ऐसा प्रोसेसर को लेकर सोच रहा है। मगर देखा जाए तो ओप्पो अभी भी उसी एक ही प्रोसेसर के ऊपर लटका हुआ है। सैमसंग भी उसका एक्सिनोस के प्रोसेसर को छोड़ के जो नया फोन लाने वाला है उसमें भी डाल रहे हैं Qualcomm Snapdragon six seventy five processor. तो देखा जाए तो ओप्पो एक ही प्रोसेसर को देकर तीन चार पाँच फोन निकल रहा है। एक्चुअली क्यों कर रहा है मुझे कुछ नहीं मालूम है, अगर आपको पता होगा आप जरूर कमेंट करके बताना। अभी आते हैं इस फोन के कैमरा को लेकर। इस फोन में जो कैमरा मिलेगा, रियर में दो कैमरा मिलेगा, एक है अड़तालीस मेगापिक्सल और एक है पाँच मेगापिक्सल, और फ्रंट कैमरा मिलेगा वो है सोलह मेगापिक्सल। ये भी एकदम सेम टू सेम है।
अड़तालीस मेगापिक्सल जैसे कोई ट्रेंड हो गया, हर एक फ़ोन में चालीस में आठ मेगापिक्सल का कैमरा लगा दो वो अच्छा होगा। प्रोसेसर अच्छा दो ना दो, कीमत ज़्यादा कर दो और उधर लगा दो अड़तालीस मेगापिक्सल का कैमरा। देखा जाए तो आज एक फ़ोन लॉन्च हुआ है रेडमी के Redmi note seven S, इसमें भी अड़तालीस मेगापिक्सल का कैमरा है। ये मिलता है कुछ ग्यारह हज़ार रुपया में, चार जी बी चौंसठ जी बी का वेरिएंट। और वही इतना इतना कुछ करके भी अड़तालीस मेगापिक्सल के जो कैमरा दिखा के वो क्या कर रहे हैं और एक फ़ोन लॉन्च करने वाला है। तो ये चीज़ भी एक ध्यान रखने का विषय है, जो आप लोग मोबाइल ले तो ये सब कुछ चीज़ आप देख के लेना, क्योंकि अगर आप ये सब चीज़ नहीं देख के लोगे तो आपके पैसा पानी की तरह बहा दोगे, मगर कुछ दिल को सुकून देने की तरह ऐसा कुछ डिवाइस आपको नहीं मिलेगा। तो इस बारे में भी देखा जाए तो इसका फ्रंट कैमरा जो सोलह मेगापिक्सल है ये भी एकदम सेम टू सेम है, यानी कि कैमरा में भी कोई चेंज नहीं है। अभी आते हैं इसके बैटरी को लेकर। इसका जो बैटरी है वो है चार हज़ार बीस एम एच बैटरी। ये भी Oppo f eleven की तरह ही है, मतलब बैटरी बैटरी हो गया, कैमरा हो गया, उसका प्रोसेसर हो गया, डिस्प्ले हो गया, सबके सब सेम है। और बाकी जो चीज़ें डेडिकेटेड है सिम कार्ड वो भी एकदम सेम है, उसका एंड्रॉयड पाई अपडेट आएगा, ऐसा ही दिखाई दे रहा है। अभी तक फ़ोन का जो डिटेल्स निकल आया है, स्पेसिफिकेशन आ गया है, उसमें यही दिखाई दे रहा है कि Oppo F nine Oppo F eleven में जो फीचर्स है एकदम सेम टू सेम फीचर्स है Oppo A nine X में। एक्चुअली ऐसा करने की ज़रूरत क्या है, एक ही फ़ोन को आप नाम चेंज करके ला रहे हो, ऐसा ठीक नहीं है। आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताना। और बाकी जैसा है इस फ़ोन में बुक चार्जिंग थ्री आपको मिलेगा फास्ट चार्जिंग के लिए, कैमरा भी ठीक ठाक है, सेल्फी कैमरा भी ठीक ठाक काम करता है, Colour OS six आपको इसमें मिलेगा और जो भी फीचर्स है डुअल फोर जी भी आपको मिलेगा। मतलब जो जो एफ नाइन में है, एफ इलेवन में है, वो सेम चीज़ एफ नाइन एक्स में भी आपको, ए नाइन एक्स में भी आपको मिलेगा। अभी आप सोचो ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। दो जगह से इसका कीमत जो देखा है, इसका कीमत भी कुछ कम नहीं है। एक जगह पे आया है जो लीक्स आया है वो है कुछ अठारह हज़ार और एक जगह दिखाई दे रहा है बीस हज़ार, यानी कि अठारह या बीस इसके अंदर ही अगर हुआ। इससे नीचे अगर आया पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार में आया तो ठीक है, मगर इसके ऊपर अगर गए अठारह और हज़ार से लेकर बीस हज़ार के अंदर ये फ़ोन हो गए तो ये फ़ोन लेने का क्या मतलब है मुझे नहीं मालूम। और क्यों ये फ़ोन ओप्पो निकल रहा है ये भी मुझे मालूम नहीं, क्योंकि एक ही चीज़ एक ही फ़ोन को दो दो बार लाना कोई अच्छी बात नहीं है। इससे क्या होता है, पब्लिक के पास सही मैसेज नहीं जाता है। ओप्पो को और भी काम करना चाहिए, उसका प्रोसेसर भी चेंज करना चाहिए। जो प्रोसेसर अभी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं हो रहा है, अच्छा अच्छा प्रोसेसर है वो देना चाहिए। Actually value for money phone तभी होता है, क्योंकि इसी प्राइस में सैमसंग का है ए सेवेंटी, सॉरी इसमें सैमसंग का है ए फिफ्टी, ए फिफ्टी में कैमरा अच्छा है, प्रोसेसर भी अच्छा है, बैटरी भी अच्छा है, फास्ट चार्जिंग भी मिलता है, तो ओप्पो का ये फ़ोन क्यों ले। दोस्तों मेरा बोलने का मतलब है आप जब भी कोई फ़ोन लो पहले आप देख लो उस फ़ोन के एक्चुअली स्पेसिफिकेशन क्या है, उसके बाद उसका परफॉर्मेंस कैसा देता है, उसका रैम कितना ऑप्टिमाइजेशन किया है, उसका मेमोरी कितना यूज़ करके रखा है, ये सब बारीकी से आप जान लो, उसके बाद कोई फ़ोन लो। तो दोस्तों फिलहाल आज के लिए वीडियो इतना ही है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, साइड में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करके रखो, क्योंकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा। और एक चीज़ है, हम जो ओपिनियन देते हैं एकदम ऑनेस्ट देते हैं, इसमें कोई झोलझाल नहीं है। आपको सही में पता चलेगा एक्चुअली फ़ोन में क्या है और क्या नहीं है, इसमें क्या होता है। बहुत से यूट्यूब में चैनल में क्या होता है, अच्छा तो बोल देते हैं, मगर जब आप फ़ोन लेते हो, लेने के बाद लगता है यार इस प्राइस में ये फ़ोन लेना मूर्खता हो गया। तो ये चीज़ से थोड़ा अगर दूरी रखना चाहते हो तो हमारा चैनल में ज़रूर रहो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करो, तो आपको क्या होगा, नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। जो जो नया नया फ़ोन आने वाला है, जो जो आ गया है, उसका क्या कमियां हैं, क्या खूबियां है, ये सब आपको हम बताते रहेंगे। तो दोस्तों फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की।